Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 15 सितंबर 2023 और 15 सितंबर 2023 से रिलेटेड current affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है, आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए। चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हमारा लिखा है, बास्केटबॉल ने जर्मनी ने किसे हराकर पहली बार फीफा विश्व कप 2023 जीत लिया है? Whom did Germany defeat in basketball for the first time in FIFA have won the World Cup 2023? First option है इटली, सेकेंड ऑप्शन है सर्बिया, थर्ड ऑप्शन है फ्रांस, फोर्थ ऑप्शन है रूस। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, बास्केटबॉल में जर्मनी ने किसे हराकर पहली बार फीफा विश्व कप 2023 जीत लिया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B Serbia. Basketball में जर्मनी ने सर्बिया को हराकर पहली बार फीफा विश्व कप 2023 जीत लिया है। चलिए अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। जर्मनी ने सर्बिया को तिरासी सतहत्तर से हराकर बास्केटबॉल का 2023 फीफा विश्व कप जीता है। जर्मनी 8-0 से आगे हो गया। टूर्नामेंट में अजेय रहने वाला लगातार पांचवें विश्व कप चैंपियन बने हैं। टूर्नामेंट के सबसे मूल्यवान खिलाड़ी डेनिस रोडन ने जर्मनी को 28 अंकों के साथ आगे बढ़ाया है, जो प्रति गेम 17.9 अंकों के अपने औसत से ऊपर था और 2 रिबाउंडर और 2 असिस्ट जोड़े हैं। सर्बिया को 2014 के फाइनल में अमेरिका के खिलाफ 129 से 92 से हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन वह 2019 में क्वार्टर फाइनल से बाहर हो गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, वनडे में सबसे तेज 13,000 रन पूरे करने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? Who has become the fastest player or to complete 13,000 run in ODI? First option है विराट कोहली, सेकेंड ऑप्शन है रोहित शर्मा, थर्ड ऑप्शन है स्टीव स्मिथ, फोर्थ ऑप्शन है जो रूट।
बताइएगा दोस्तों, who has become the fastest player to complete 30,000 run in ODI? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number A Virat Kohli. One day में सबसे तेज तेरह हजार रन पूरे करने वाले खिलाड़ी विराट कोहली बन गए हैं। चलिए अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारत के विराट कोहली ने एशिया कप सुपर फोर के दौरान पाकिस्तान के खिलाफ श्रीलंका के कोलंबो में स्थित आर प्रेमदासा स्टेडियम में तेरह हजार वनडे रन तक पहुंचने में सबसे तेज खिलाड़ी बन गए हैं। उन्होंने इस काम को सिर्फ दो सौ सड़सठ इनिंग्स में कर दिखाया, जबकि चौंतीस वर्षीय वरिष्ठ भारतीय खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की चौंतीस वर्षीय तीन सौ इक्कीस इनिंग्स की रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। कोहली ने इस मौके पर अपना सैंतालीसवां वनडे शतक भी पूरा किया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, भारत और किसने मिलकर इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग ब्रिज का शुभारंभ किया है? India and who have jointly launch the infrastructure financing bridge. First option है जर्मनी, सेकेंड ऑप्शन है रूस, थर्ड ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, फोर्थ ऑप्शन है ब्रिटेन। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number D Britain. Bharat और ब्रिटेन ने मिलकर इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग ब्रिज का शुभारंभ किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अब भारत और यूनाइटेड किंगडम ने संयुक्त रूप से बारहवीं आर्थिक और वित्तीय वार्ता के दौरान इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग ब्रिज के शुभारंभ की घोषणा की है। यह सहयोगात्मक पहल भारत में पर्याप्त बुनियादी ढांचा के निवेश के अवसरों को खोलने के लिए मिलकर काम करने के लिए दोनों देशों की निरंतर प्रतिबद्धता को दर्शाती है। नीति आयोग और लंदन शहर के संयुक्त नेतृत्व में यूकेआईआईएफबी का औपचारिक शुभारंभ इस सहयोग का केंद्र बिंदु है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, किस राज्य सरकार द्वारा कलैगनार मगलिर उरिमई थोगई थिट्टम सामाजिक कल्याण योजना शुरू की जाएगी? Kalaignar Magalir Urimai Thogai Thittam social welfare scheme will be launched by which state government? First option है तमिलनाडु, सेकेंड ऑप्शन है कर्नाटक, थर्ड ऑप्शन है मध्य प्रदेश, फोर्थ ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु। ठीक है दोस्तों, तमिलनाडु राज्य सरकार द्वारा कलैगनार मगलिर उरीमई थोगई थिट्टम सामाजिक कल्याण योजना शुरू की जाएगी। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ेंगे अब। तमिलनाडु सरकार कलैगनार मगलिर उरीमई थोगई थिट्टम के माध्यम से एक करोड़ से अधिक महिला परिवार प्रमुखों को एक हजार रुपये की मासिक सहायता प्रदान करेगी। मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने आधिकारिक तौर पर इस योजना की घोषणा की है, जिसकी लॉन्च तिथि 15 सितंबर को निर्धारित की गई। इस योजना का लक्ष्य एक दशमलव जीरो छह करोड़ पात्र महिलाओं को प्रति माह एक हजार रुपये प्रदान करना है, जो परिवार की मुखिया हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, किस देश के लुइसविले ने 3 सितंबर को सनातन धर्म दिवस के रूप में घोषित किया है? Which country Louisville has declared September third as Sanatan Dharma day? First option है बांग्लादेश, सेकेंड ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, थर्ड ऑप्शन है इंडोनेशिया, फोर्थ ऑप्शन है कजाकिस्तान। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। मेयर क्रेग ग्रीनबर्ग ने विभिन्न समुदाय के भीतर शांति, सहिष्णुता और समझ को बढ़ावा देने के महत्व पर जोर देते हुए संयुक्त राज्य अमेरिका के लुइसविले केंटकी में 3 सितंबर को सनातन धर्म दिवस के रूप में घोषित किया है। लुइसविले के मेयर क्रेग ग्रीनबर्ग ने हाल ही में केंटकी के हिंदू मंदिर में एक पुनः अभिषेक समारोह या महाकुंभ अभिषेकम में भाग लिया है, जहां 3 सितंबर को आधिकारिक घोषणा उनके डिप्टी बारबरा सेक्सटन स्मिथ द्वारा पढ़ी गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, किस राज्य में 9 नवंबर को बाजरा का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया? In which state the International Conference of Millets will be organized on November 9? First option है बिहार, सेकेंड ऑप्शन है उड़ीसा, थर्ड ऑप्शन है झारखंड, फोर्थ ऑप्शन है छत्तीसगढ़। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B Odisha. Orissa राज्य में 9 नवंबर को बाजरा का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया था। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं अब। एक अधिकारी ने गुरुवार को कहा कि उड़ीसा सरकार 9 और 10 नवंबर को बाजरा के एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी करेगी। अधिकारी ने कहा कि सरकारी ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के दौरान 8 लाख क्विंटल रागी खरीदने का लक्ष्य भी रखा है। यह सम्मेलन बाजरा और उसके उत्पादों को बढ़ावा देने और बाजरा आधारित उत्पादों के विपणन और निर्यात को प्रोत्साहित करने के लिए आयोजित किया जा रहा है, जिसमें सार्वजनिक वितरण प्रणाली, आईसीडीएस, मध्याह्न भोजन, छात्रावास और अन्य में बाजरा भोजन के उपयोग को शामिल करने के उपाय शामिल हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, किस रेलवे स्टेशन भारतीय ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल आईजीबीसी द्वारा ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट दिया है? Which railway station has been given the green railway station certificate by the Indian Green Building Council IGBC? First option है Vijayawada railway station, second option है New Delhi railway station, third option है Kanpur railway station, fourth option है गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number A Vijayawada railway station. ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को पर्यावरण मानकों में सुधार और यात्रियों को पर्यावरण के अनुकूल सेवाएं प्रदान करने के प्रयासों के लिए भारतीय ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा प्लेटिनम की उच्चतम रेटिंग के साथ ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट में सम्मानित किया गया है। यह 2019 में सोने से 2023 में प्लेटिनम तक स्टेशन की रेटिंग का उन्नयन है। IGBC CII green railway station rating system एक स्वैच्छिक पहल है जिसका उद्देश्य रेलवे स्टेशनों में हरित अवधारणाओं को अपनाने की सुविधा प्रदान करना है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, नई दिल्ली में किसके द्वारा one week one lab programme को लॉन्च किया गया? Who has launch the one week one lab programme in New Delhi? First option है राजनाथ सिंह, फर्स्ट सेकंड ऑप्शन है एस जयशंकर, थर्ड ऑप्शन है doctor Jitendra Singh, fourth option है अनुराग ठाकुर।
बताइएगा दोस्तों, नई दिल्ली में किसके द्वारा one week one lab programme को लॉन्च किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, doctor Jitendra Singh के द्वारा। डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा one week one lab programme को लॉन्च किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ेंगे अब। देश की सबसे बड़ी प्रयोगशाला सी एस I R देश में वन वीक वन लैब नाम से नया इवेंट कर रहा है। इसमें साइंस के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए एक सप्ताह एक प्रयोगशाला कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। हाल ही में कर्टेन रेज प्रोग्राम हुआ था। अभी 11 से 16 सितंबर तक इनके कई इवेंट्स होंगे। इसका कर्टेन रेजर प्रोग्राम हाल ही में नई दिल्ली स्थित पीएचडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स में किया गया, जिसमें कई बड़े साइंटिस्ट, विज्ञान कम्युनिकेटर आदि शामिल हुए हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, किस राज्य सरकार ने प्रदेश में लड़कियों, महिलाओं से छेड़छाड़ और रेप के आरोपियों को राज्य में सरकारी नौकरी नहीं देने की घोषणा की है? Which state government has announced not to give government jobs to those accused of molesting and raping girls and women in the state? First option है छत्तीसगढ़, सेकेंड ऑप्शन है हरियाणा, थर्ड ऑप्शन है मध्य प्रदेश, फोर्थ ऑप्शन है उत्तर प्रदेश। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Chhattisgarh. Chhattisgarh राज्य सरकार ने प्रदेश में लड़कियों, महिलाओं से छेड़छाड़ और रेप के आरोपियों को राज्य में सरकारी नौकरी नहीं देने की घोषणा की है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं अब। छत्तीसगढ़ राज्य प्रशासन ने 11 सितंबर 2023 को एक निर्णय लिया कि प्रदेश में लड़कियों, महिलाओं और छेड़छाड़ और रेपियों के आरोपियों को राज्य में सरकारी नौकरी नहीं दिया जाएगा। इस संबंध में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की घोषणा के बाद अब सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से आदेश जारी कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है, US News and World Report की वार्षिक रेट रैंकिंग के अनुसार किस देश को सर्वश्रेष्ठ देशों की सूची किस देश को शीर्ष स्थान मिला है? Which country has the top position in the list of best countries according to the annual ranking of US News and World Report? First option है स्विट्जरलैंड, सेकेंड ऑप्शन है अमेरिका, थर्ड ऑप्शन है कनाडा, फोर्थ ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया।
बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Switzerland. US News and World Report की वार्षिक रैंकिंग के अनुसार स्विट्जरलैंड देश को सर्वश्रेष्ठ देशों की सूची देश को शीर्ष स्थान मिला है। ठीक है दोस्तों, चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ेंगे अब। सबसे खूबसूरत और दुनिया का स्वर्ग कहे जाने वाला स्विट्जरलैंड एक बहुत ही ताकतवर देश अमेरिका को पछाड़ कर दूसरी बार भी सर्वश्रेष्ठ देश का खिताब जीतने में कामयाब हुआ है। साल 2022 में भी स्विट्जरलैंड ने पहले स्थान पर अपनी जगह बनाई थी, वहीं अमेरिका को एक रैंक का नुकसान हुआ है और भारत पिछले साल के मुकाबले इकतीसवें से तीसवें रैंक पर पहुंचा है। इस रिपोर्ट में दूसरे स्थान पर कनाडा ने अपनी जगह बनाई है। वहीं स्वीडन की बात करें तो लिस्ट में तीसरे स्थान पर स्वीडन है। तो पहले स्थान पर कौन है दोस्तों? स्विट्जरलैंड है। दूसरे स्थान पर कौन है दोस्तों? कनाडा है। और तीसरे स्थान पर स्वीडन है। और भारत कौन से स्थान पर पहुंच गया इस बार? भारत हमारा तीसवें स्थान पर पहुंच गया है। ये सभी रैंकिंग आप लोग ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे दोस्तों। अगर क्लास अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, mansistudychannel। Thank you दोस्तों।